Welcome to my channel. Friends, आज मैं आपको प्रथम विश्व युद्ध का क्वेश्चन करवाने जा रही हूँ। प्रथम विश्व युद्ध के कारण। प्रथम विश्व युद्ध के लिए काफ़ी कारण जिम्मेवार थे। 1914 ईस्वी में पहले विश्व युद्ध के विस्फोट को आधुनिक युद्ध की महत्वपूर्ण घटना माना गया है। इस घटना के लिए 40 वर्षों से बारूद इकट्ठा हो रहा था। ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकारी ड्यूक फ्रांसिस फर्डिनेंड की हत्या ने इसको चिंगारी दिखाने का काम किया। इस युद्ध में पहली बार विश्व की महान शक्तियों ने भाग लिया। युद्ध में भयंकर हथियारों का प्रयोग किया गया, जहरीली गैसों का प्रयोग किया गया। इस युद्ध में जितनी जान और माल की बर्बादी हुई, उतनी पहले कभी नहीं हुई थी। पहले विश्व युद्ध को सर्वव्यापक युद्ध भी कहा जाता है। इस युद्ध के कारणों में से जो सबसे पहला कारण था, वो था साम्राज्यवादी मुकाबलेबाजी। साम्राज्यवादी देशों का आपसी मुकाबला पहले विश्व युद्ध के महत्वपूर्ण कारणों में से एक था। उन्नीसवीं सदी में अनेक यूरोपीय देशों में औद्योगिक क्रांति आई थी। इन देशों को अपने कारखानों के कच्चे माल के लिए और तैयार तैयार माल के लिए मंडी की ज़रूरत थी, इसलिए उन्होंने अफ्रीकी देशों में अपनी बस्तियाँ स्थापित की। साम्राज्यवादी शक्तियों में आपसी विरोध उत्पन्न हो गया। परिणाम स्वरूप सभी देशों में आपसी तनाव पैदा हो गया। इस बढ़ती हुई साम्राज्यवादी मुकाबलेबाजी के कारण युद्ध की परिस्थितियाँ पैदा हो गई, क्योंकि हर एक देश को अपने कच्चे माल के लिए और अपने कच्चे जब वो तैयार माल हो जाता था उसे बेचने के लिए मंडी की ज़रूरत थी, इसलिए उन्होंने अपनी जो राज्य की सीमाओं को बढ़ाना शुरू कर दिया और अपनी बस्तियाँ स्थापित करनी शुरू कर दी। अब ये जो साम्राज्यवादी की नीति थी, इस इस वजह से भी जो युद्ध की परिस्थितियाँ उत्पन्न हो गई। अब दूसरा कारण था सैनिकवाद का उत्थान। उन्नीसवीं सदी में यूरोप के देशों में सैनिकवाद की भावना का तेजी से प्रसार हो रहा था। लगभग यूरोप के हर एक देश में नौजवानों के लिए सैनिक सिखलाई को जरूरी कर दिया गया। धीरे धीरे यूरोप एक विशाल सैनिक कैंप बन गया। प्रत्येक यूरोप का देश यह दावा करता था कि वह सेना का गठन अपनी आत्मरक्षा के लिए कर रहा है और दूसरे देश हमले के उद्देश्य से अपनी सेना को बढ़ा रहे हैं। सैनिकवाद की भावना ने एक तरफ यूरोप के देशों में आपसी कड़वाहट बढ़ा दी। अब हर एक देश ये सोचता था कि मैं इसीलिए अपनी सेना को ज़्यादा कर रहा हूँ, अधिक कर रहा हूँ कि मुझे तो आत्मरक्षा करनी है, लेकिन दूसरा देश ये सोचा सोचता था कि वो हमले करने के उद्देश्य से अपनी सेना को बढ़ा रही हैं। अब ये भावना जो है वो युद्ध की परिस्थितियाँ पैदा करने में जो महत्वपूर्ण सिद्ध हुई।
अब जे आर मैरियट के अनुसार यूरोप सरकार ने जनता को युद्ध की शान और ज़रूरत का पाठ बढ़ाने के प्रयत्न कर दिए थे। शायद इसलिए भी युद्ध की जो परिस्थितियाँ थी पैदा हो गई। अब तीसरा कारण था अल्सेस और लॉरेन की समस्या। अल्सेस और लॉरेन के प्रदेशों ने पहले विश्व युद्ध में आग का काम किया। जर्मनी ने फ्रांस से यह प्रदेश उसको हराकर प्राप्त किए थे। यह प्रदेश लोहे और कोयले के लिए प्रसिद्ध थे। फ्रांस के लिए इन प्रदेशों का काफ़ी महत्व था। फ्रांस जर्मनी से किसी भी कीमत पर अपने प्रदेश वापस लेना चाहता था। जर्मनी इन प्रदेशों को छोड़ना नहीं चाहता था क्योंकि ये ये जो प्रदेश थे लोहे और कोयले के काफ़ी प्रसिद्ध थे। अब फ्रांस भी लेना चाहता था और जर्मनी भी लेना चाहता था। दोनों देशों की दुश्मनी ने पूरे विश्व को युद्ध की आग में लपेट लिया। अब एक कारण था मोरक्को का संकट। मोरक्को अमेरिका के उत्तर पश्चिम में स्थित एक छोटा सा मुस्लिम राज्य था। इसमें विभिन्न जातियों के लोग रहते थे। इस राज्य में आपस में विद्रोह होते रहते थे। इस स्थिति का लाभ उठाकर Germany, France, England, Spain, England, Italy आदि देश इस पर अधिकार करना चाहते थे। फ्रांस ने इंग्लैंड, स्पेन और इटली को सरकारों के साथ गुप्त समझौते करके मोरक्को के बारे में समर्थन प्राप्त कर लिया। जर्मनी को इस समझौते से बहुत काफ़ी बुरा लगा। उसने फ्रांस को नीचा दिखाने के लिए यह घोषणा कर दी कि मोरक्को एक स्वतंत्र राज्य है। जर्मनी की सरकार उसकी स्वतंत्रता को बनाए रखने के लिए उसकी सहायता करेगी। मोरक्को को लेकर जर्मनी और फ्रांस में कड़वाहट पैदा हो गई। अब एक कारण प्रेस की भूमिका भी थी। पहले विश्व युद्ध को हवा देने में प्रेस ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इसमें छपने वाली झूठी खबरों ने लोगों को भड़काने का काम किया। अब काफ़ी जो छोटी छोटी बातें होती थी उसे काफ़ी बढ़ा चढ़ाकर इन प्रेस जो ये प्रेस थी इनमें बढ़ा चढ़ाकर समाचार छपते थे, खबरें छपती थी। राष्ट्रीय भावनाओं को उभारना, सच को छुपाना, विरोधी राष्ट्रों के विषयों को बढ़ा चढ़ाकर बताना पहले विश्व युद्ध का महत्वपूर्ण कारण बना। अब एक कारण था जर्मनी द्वारा शक्ति प्राप्त करने के प्रयत्न। उन्नीसवीं सदी में जर्मनी विश्व का एक शक्तिशाली राज्य बन गया था। उसकी आर्थिक स्थिति काफ़ी मजबूत हो गई थी। वह अपनी सैनिक शक्ति भी काफ़ी बढ़ा रहा था। अब विलियम द्वारा जर्मनी को विश्व की सबसे ताकतवर शक्ति बनाना चाहता था। उसने शक्तिशाली होने के उद्देश्य से बर्लिन से बगदाद तक रेलवे लाइन बनाने की योजना बनाई। फ्रांस और रूस ने इसका विरोध किया, लेकिन रेलवे लाइन तैयार हो गई।
इससे अलग अलग देशों में आपसी जो था टकराव वो पैदा हो गया। अब एक कारण था गुप्त गठबंधन। अब यूरोप में अलग अलग देश गुप्त संधि और गुप्त गठबंधन करने में लगे हुए थे। इन गठबंधनों के कारण सभी देश एक दूसरे देशों पर शक की नज़र से देखने लगे। वैसे तो वो बिना किसी कारण से भी गठबंधन करते थे, संधियाँ करते थे, लेकिन जो दूसरे देश होते थे वो इनको शक की निगाह से देखते थे कि कहीं ये गुप्त संधियाँ करें, गुप्त गठबंधन करें किसी दूसरे देश पर आक्रमण करने के लिए। अब यह पता लगाना मुश्किल हो गया था कि कौन मित्र है, कौन दुश्मन। इस कारण यूरोप का वातावरण गंदा हो गया। विश्व दो गुटों में बट गया। पहले गुट में जर्मनी, ऑस्ट्रिया और इटली शामिल थे। दूसरे जो ग्रुप था उसमें फ्रांस, रूस, ब्रिटेन आदि शामिल थे। अब एसबीएफ के अनुसार महायुद्ध का सबसे बड़ा एक कारण गुप्त संधि की प्रणाली थी, जिसका विकास फ्रांस, प्रशिया के युद्ध के बाद हुआ। एक कारण था बोस्निया और हर हर्जेगोविना की समस्या। 1878 की बर्लिन की संधि के अनुसार इन दोनों प्रदेशों पर ऑस्ट्रिया को शासन करने का अधिकार था, लेकिन यह शर्त रखी गई कि ऑस्ट्रिया इन प्रदेशों को अपने राज्य में शामिल नहीं कर सकता, लेकिन उसने इसकी उल्लंघना की। अब उस, उसे, उसकी ये शर्त थी कि वो अपने राज्य में नहीं मिला सकता, लेकिन उसने इन जो शर्तों की उल्लंघना कर दी। इस कार्रवाई से सर्बिया भड़क उठा। परिणाम स्वरूप ऑस्ट्रिया और सर्बिया एक दूसरे के पक्के दुश्मन बन गए। अब ये जो कारण थे, ये तो थे इस युद्ध की चिंगारी को भड़काने का काम किया, लेकिन इनमें एक तत्कालीन कारण भी था जिससे इस युद्ध की आग ऐसी उत्पन्न हुई कि इसे समाप्त करना काफ़ी मुश्किल हो गया, लगभग नामुमकिन हो गया। वो था इसका तत्कालीन कारण। अब पहले विश्व युद्ध का तत्कालीन कारण था 28 जून 1914 ईस्वी को ऑस्ट्रिया के युवराज आर्क ड्यूक फर्डिनेंड और उसकी पत्नी सोफी चेटक की हत्या थी। वह ऑस्ट्रिया के सम्राट जोसेफ का भतीजा था। सम्राट अब काफ़ी बूढ़ा हो चुका था। उसने आर्क ड्यूक फर्डिनेंड को अपना उत्तराधिकारी नियुक्त कर लिया था। युवराज अपनी पत्नी के साथ अपने साम्राज्य के नए प्रांत बोस्निया की राजधानी साराजेवो की यात्रा कर, पर गया। बोस्निया को 1908 ईस्वी में ऑस्ट्रिया में शामिल किया गया था। ऑस्ट्रिया की इस कार्रवाई से सर्बिया तिलमिला उठा था। 28 जून को युवराज और उसकी पत्नी खुली कार में साराजेवो की सड़कों से गुजर रहे थे। अब गैब्रिलो प्रिंसिप नामक एक युवक ने उन दोनों पर गोलियाँ चला दी। इस पर युवराज और उसकी पत्नी की मौत हो गई। इस हत्याकांड ने आग में घी का काम किया। ऑस्ट्रिया और सर्बिया में युद्ध छिड़ गया और जल्दी ही बाकी देश भी इसमें शामिल हो गए। कुछ समय पश्चात यह घटनाएँ विश्व युद्ध का कारण बन गई।
अब हम ये कह सकते हैं कि जो प्रथम विश्व युद्ध था 1914 ईस्वी का, इस युद्ध को बनने में, इस युद्ध के होने में कुछ एक दो कारण जिम्मेदार नहीं थे। गुप्त गठबंधन, सैनिकवाद का अधिक से अधिक होना, साम्राज्यवाद की नीति का होना, जैसे अल्सेस और लॉरेन जैसे प्रदेशों पर अपना अपना अधिकार समझना, मोरक्को जैसे प्रदेश पर जो अपना अधिकार समझना, जर्मनी द्वारा अपनी शक्ति प्राप्त करने के प्रयत्न करने, वहाँ की प्रेस की जो भूमिका थी, प्रेस जो राष्ट्रीय भावनाओं को उभारती थी, छोटी छोटी बातों को बड़ा करके जो वहाँ पर बताया जाता था, ये सारी बातें जो थी अब प्रथम विश्व युद्ध के कारण बनी। लेकिन तत्कालीन कारण कारण जो ऐसा था जिसमें युवराज आर्क ड्यूक फर्डिनेंड और उसकी पत्नी की हत्या ने इस युद्ध में आग में घी का काम किया और प्रथम विश्व युद्ध के ये कारण बना। Thank you.